हेलो स्टूडेंट, मैं दुर्गेश वर्मा आपको मेरे YouTube channel biology classes by Durgesh sir में आपका स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का जो लेसन चल रहा है हेल्थ एंड डिजीज, इसमें आज एक नया टॉपिक स्टडी करेंगे। इससे पहले मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आप लोग को bacterial disease, viral disease, protozoan causing disease and worm causing disease ये सभी कंप्लीट कर दिया है। मुझे आशा है कि आप लोगों ने मेरे उस वीडियो को देखा होगा और आपके जो भी डाउट होंगे वो क्लियर हो गए होंगे। ओके, तो इसी आशा के साथ मैं आज नया टॉपिक आपको बताने जा रहा हूँ और हम लोग का जो टॉपिक आज का है वो है फंगी कॉजिंग डिजीज। तो चलिए इसको स्टडी करें। तो बता रहा है कि many fungi belong to the genera Microsporum, Trichophyton and Epidermophyton are responsible for ringworm. ये रिंग वॉर्म एक डिजीज होता है जिसमें यह जो ऑर्गेनिज्म होता है जिस रीजन पर यह अफेक्ट करता है वहाँ पर ring ring like structure form हो जाते हैं और इस बेसिस पर ही इस ऑर्गेनिज्म का, इस डिजीज का जो नेम है वो रिंग वॉर्म्स है, ठीक ना। तो रिंग्स, रिंग वॉर्म्स आपको भी हुआ, आप लोगों ने देखा होगा, बहुत लोगों को होता है, आपने अपने घर में भी देखा होगा। रिंग वॉर्म्स जहाँ पर होता है वहाँ वाइट वाइट हो जाता है और उस वाइट वाइट होने के साथ आपने जैसे फिशेस में स्केल्स देखा होगा वैसा ही स्किन जो होता है स्केली हो जाता है और वहाँ से स्किन जो होता है लूज होकर रिलीज होने लगता है और बहुत ज़्यादा इचिंग होता है। ऐसा आप लोगों ने सुना भी होगा, आपने टीवी में ऐड भी देखा होगा, आपको याद होगा जब आपके टीवी में ऐड आता है रिंग गार्ड का, तो वो रिंग गार्ड इसीलिए है कि रिंग से गार्ड करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, रिंग वॉर्म जो होता है उससे प्रोटेक्ट करने के लिए ही रिंग गार्ड मेडिसिन बनाई गई है। तो यहाँ मेरा यही कहना है, आप लोग को याद रखना है कि रिंग वॉर्म डिजीज अगर आपके सिलेबस में है और आपके क्वेश्चन पेपर में अगर आता है ring worm, sorry ring worms अगर आता है तो उसके बारे में आप बता सकते हैं कि यह फंगी के थ्रू कॉज होता है और यह जो इस फंगी के जेनरा से कॉज होता है वो जेनरा है आपके माइक्रोस्पोरम, सेकंड जो है वो है ट्राइकोफाइटॉन और थर्ड जो है वो है एपिडर्मोफाइटॉन।
ये तीनों रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस डिजीज को कॉज करने के लिए। ओके, अब आगे बता रहा है कि which one of the most common infectious disease in man. और Ringworm जो है यह एक मोस्ट कॉमन इन्फेक्शियस डिजीज होता है मैन के लिए। अब बता रहा है कि appearance of dry scaly lesion on various part of body such as skin, nails and scalp. तो यह जब डिजीज होता है तो जिस रीजन पर इस डिजीज के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जिससे हमें क्लियर हो जाता है कि Ringworm हुआ है, वहाँ पर इसके सिम्टम किस तरीके से दिखते हैं, तो बता रहा है कि appearance of dry scaly lesion on various part, जो स्किन, नेल्स और स्काल्प जो होता है हेयर्स के पास, इन तीन रीजन पर, स्किन, नेल्स और स्काल्प रीजन पर क्या होता है कि ड्राई तो होता है, ड्राई स्केली लेसियोन। स्केली लेसियोन का मतलब मैंने आपको कल भी बताया, अभी बताया था, स्केली रिलेटेड है फिशेस से, और लेसियोन, स्केली लेसियोन का मतलब ये होता है छोटे-छोटे स्किन में, स्किन पर छोटे-छोटे स्केली स्ट्रक्चर हो जाते हैं, और यह स्ट्रक्चर जो होते हैं ये जिस रीजन पे होता है वहाँ का स्किन ड्राई हो जाता है, ठीक ना। तो ये जो स्केली लेसियोन होता है जिस स्किन रीजन पर होता है वह रीजन ड्राई होता है, और ये लेसियोन जो होते हैं यह अभी मैंने कई बार बता दिया है कि ये कैसा होता है, ठीक ना। और ये बॉडी पार्ट्स के जिस रीजन पे होता है उसका भी बताया गया है, skin, nails and scalp are may are the main symptom of disease. इस डिजीज का अगर कोई पूछे कि मेन सिम्टम क्या है तो बताओगे स्किन, नेल्स और स्काल्प रीजन पे ड्राई और स्केली लेसियोन का फॉर्मेशन होना, यह इस डिजीज का सिम्टम होता है, ठीक ना। This lesion are accompanied, accompanied by intense itching, और यह जो लेसियोन होता है इसके साथ मैंने अभी आपको बताया था इंटेंस इचिंग, उस रीजन पर जहाँ पर पूरा होता है इसके लिए लेसियोन होता है उस रीजन पर बहुत अधिक मात्रा में इचिंग होता है, खुजली होना अगर नहीं जानते होंगे तो जान लीजिए इचिंग का मतलब यही होता है। Heat and moisture help these fungi to grow. जिस रीजन पे बॉडी के हीट और मॉइस्चर कंडीशन बना रहता है वहाँ पर ये फंगी के ग्रो करने का ये सुटेबल या फेवरेबल सिचुएशन होता है, जैसे में रीजन बता रहा है। यह रीजन जैसे ग्रोइन, ग्रोइन रीजन जो होता है ये हमारे लेग्स और रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं उनके बिटवीन में होता है और इस रीजन में जो कंडीशन रहता है मॉइस्चर बना रहता है, क्योंकि ये फोल्ड होते हैं, जहाँ पर हमारे स्किन के फोल्ड होते हैं वहाँ पर वाटर जो होता है या वहाँ पर जो स्वेटिंग होता है, स्वेटिंग होने से वहाँ का कंडीशन मॉइस्चर बना रहता है और साथ में हीट जो सराउंडिंग का कंडीशन होता है, ये उस कंडीशन से हीट और मॉइस्चर जो होते हैं वो हेल्प करते रहते हैं आपके जैसे ही सराउंडिंग का कंडीशन। आप सभी लोग को पता है कि जब सराउंडिंग का टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो हमारे बॉडी, बॉडी में से स्वेटिंग होने लगता है और साथ में अक्सर आपने फील हुआ किया होगा कि आपकी बॉडी भी कुछ समय के लिए हीट होती है। तो हीट और मॉइस्चर, हीट और मॉइस्चर जो होते हैं ये हेल्प करते हैं किसके लिए, तो इन फंगस को ग्रो करने के लिए। किस रीजन में, ग्रोइन और टोज रीजन में। टोज रीजन मतलब आप समझ रहे हैं। Ringworm are generally acquired from soil, ये साधारणतः सॉइल से भी हो जाता है। सॉइल से कहने का मतलब ये है कि सॉइल में जब इनके स्पोर्स होते हैं, स्पोर्स क्योंकि रिप्रोडक्शन जो होता है स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा होता है, तो अगर वो स्पोर कंटेनिंग सॉइल अगर आपके टच में आता है तो आपके इस, उस स्किन रीजन को ये अफेक्ट कर सकता है, यही यहाँ पर बता रहा है, ठीक ना। और बाय यूजिंग टॉवल्स, अगर किसी पर्सन को रिंग वॉर्म हुआ है, अगर वह पर्सन टॉवल्स यूज करता है, अगर उसी को कोई हेल्दी पर्सन भी यूज कर जाता है तो उसमें भी यह डिजीज हो जाएगा। यहाँ पर इसके साथ क्लॉथ से भी हो जाएगा, इवन द कॉम्ब, कॉम्ब के द्वारा भी हो जाएगा इन्फेक्टेड इंडिविजुअल के। तो ये पूरी बातों में हम पूरे टॉपिक में हम लोगों ने यही समझा है कि रिंग वॉर्म्स जो है यह एक डिजीज है जो फंगी के कुछ जेनरा के द्वारा कॉज होता है, जिसके नाम भी आपको मैंने बताया। इसके बाद यह डिजीज जब होता है तो सिम्टम क्या होता है, तो जिस स्किन रीजन पर होगा, नेल्स रीजन पे होगा, स्काल्प रीजन पर होगा, वहाँ ड्राई और स्कैली लेसियन अपीयर होते हैं। और साथ में इस स्केली लेसियन के साथ उस रीजन पर बहुत अधिक मात्रा में इचिंग भी होता है, ठीक ना। और साथ में मैंने बताया कि इनके इस, इनके लिए सुटेबल कंडीशन क्या है, तो हीट एंड मॉइस्चर। हीट और मॉइस्चर अगर इनको मिले तो ये फंगी बहुत तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं, ग्रो करके ये अपनी संख्या को बढ़ा सकते हैं। और ये ऐसा कंडीशन इनको उन रीजन पर मिलता है जहां हमारे स्किन के फोल्ड होते हैं। अगर आप लोग कभी स्किन के फोल्ड को टच करिएगा तो आप फील करेंगे कि वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा स्वेटिंग भी अधिक होता है और साथ में वह पोर्शन हीट भी रहता है, जिससे इनके लिए सूटेबल कंडीशन मिल जाता है क्या करने के लिए, ग्रो करने के लिए, ठीक ना। Ringworm को, Ringworm जो है ये किस प्रकार से एक्वायर होता है, किस प्रकार से स्प्रेड होता है, इसके लिए बताया गया है सॉइल से या टॉवेल्स का यूज करके, क्लॉथ का यूज करके या इवन कॉम्ब से भी यह इंडिविजुअल, इन्फेक्टेड इंडिविजुअल के हेल्दी इंडिविजुअल में एक्वायर हो जाता है। तो इस प्रकार से आपको मैंने बताया। आगे हम लोग आगे समझते हैं आगे क्या होता है, अगला किस तरीके से कंट्रोल होगा, इसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। अब इसके बाद हम लोग जो स्टडी करने जा रहे हैं वो है किस प्रकार से हम इन इन्फेक्शियस डिजीज से अपने को बचाएंगे, क्या करेंगे कि हम लोग, हम लोग को इन डिफरेंट टाइप्स के जो इन्फेक्शियस डिजीज है, डिफरेंट टाइप्स के इन्फेक्शियस एजेंट है, उनसे हम बचे रहें। तो बता रहा है कि maintenance of personal and public hygiene is very important for prevention and control of many infectious disease. Personal और पब्लिक हाइजीन, पर्सनल और पब्लिक हाइजीन का मतलब आप लोग जानते हैं कि इस प्रकार की व्यवस्थाएं करना, इस प्रकार से अपने को बचाना, उसके बारे में बताया जा रहा है कि पर्सनल और पब्लिक हाइजीन कि हम खुद को भी हाइजीनिक रखें और हमारे सराउंडिंग जो भी कंडीशन है, हम लोग अगर किसी एरिया में रहते हैं तो उस एरिया के जो भी वेस्ट प्लेसेस है जहाँ पर वेस्ट को <clears throat> लोग थ्रो कर देते हैं, इसके बाद हमारे जो घर से जो, जो भी वेस्ट रिलीज होते हैं थ्रू कैनल या थ्रू the sewage, उन सीवेज को, सीवर को हमें टाइम टू टाइम फ्रेश रखना चाहिए। यह पब्लिक हाइजीन में अंतर्गत आता है। पर्सनल हाइजीन का मतलब हम अपने आसपास जितनी भी या हम अपने को किस प्रकार से क्लीन रखते हैं, हम क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, ये सभी डिपेंड करता है पर्सनल पर। और पब्लिक हाइजीन का मतलब सराउंडिंग से है, ठीक ना। तो अपने सराउंडिंग सराउंडिंग को किस तरीके से क्लीन रखा जाए इन्फेक्शियस डिजीज से बचने के लिए, वही बात बता रहा है। इस प्रकार से व्यवस्था करनी चाहिए, व्यवस्था करना इम्पोर्टेंट है। पर्सनल और public hygiene is very important, यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है फॉर प्रिवेंशन, रोकने के लिए, and control, prevention and control, बचाव के लिए of many infectious disease, many infectious disease से बचाव के लिए इस प्रकार की व्यवस्था करनी चाहिए जिस मतलब अपने स्वयं और अपने सराउंडिंग को साफ रखना चाहिए, स्वच्छ रखना चाहिए। यही बातें बता रहा है कि स्वच्छ रखने की व्यवस्था, अपने आसपास और अपने को स्वच्छ रखने की जो भी व्यवस्था की जाए वह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है रोकथाम के लिए और बचाव के लिए इन्फेक्शियस डिजीजेस से। Okay, measure for measure for personal hygiene, measures for personal hygiene include keeping body clean. अपने को साफ रखने का जो उपाय है, स्वच्छ रखने का जो उपाय है वह है कीपिंग बॉडी क्लीन। अपने बॉडी को क्लीन रखें, जो भी वाटर ड्रिंक कर रहे हैं वो क्लीन वाटर ड्रिंक करें। इसके साथ फूड, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को भी हम क्लीन रखें, मतलब क्लीन जो भी हो फ्रूट्स, वेजिटेबल फूड हो, उनको साफ रखकर उनको अच्छे तरीके से अच्छा अच्छे प्लेस पे रखकर उनको यूज करें, जिससे कि हमें इन डिफरेंट टाइप्स के इन्फेक्शियस डिजीज से हम बच जाएं। पब्लिक हाइजीन, अब देखिए मैंने जो बताया, public hygiene include proper disposal of waste and excreta. Public hygiene के अंतर्गत आता है proper disposal of waste and excreta. जो भी वेस्ट और एक्सक्रीटा है उसको प्रॉपर डिस्पोजल के साथ उनको, अ, मतलब उनको इधर उधर फैलने न दें, ठीक ना। पीरियोडिक क्लीनिंग मतलब समय समय पर साफ सफाई रखें। डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर रिजर्वायर, और जो भी वाटर रिजर्वायर है उनको इन्फेक्शन से बचाया जाए, उनको इन्फेक्टेड न होने दिया जाए, ठीक ना। पूल्स को, sewage pools and tank, and observing standard practice of hygiene in public catering. और जहाँ पर भी डिफरेंट टाइप्स के फूड बनते हैं, डिफरेंट टाइप्स के जो भी हमारे पूल्स हैं, सीज पूल्स है, टैंक है, इनको टाइम टू टाइम ऑब्जर्व करना चाहिए कि ये क्लीन रहे। अगर थोड़ा भी इनकी क्लीनिंग में प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए डिफरेंट टाइप्स की मेजर्स यूज करना चाहिए, मतलब उपाय लगाना चाहिए। These measures are particularly essential, ये डिफरेंट टाइप्स के जो उपाय हैं वो आवश्यक होते हैं where the infectious agent are transmitted through food and water such as typhoid. जैसे आप लोग को मैंने बताया था टाइफाइड में याद होगा जो कैटरिंग के ही प्रॉब्लम से हो रहा था ना, कि जो टाइफाइड मैरी थी वो फूड प्रिपेयर करती थी, कुक थी, फूड प्रिपेयर करके लोगों को सर्व करती थी और उस सर्व करने से लोगों को टाइफाइड होता था। तो वही बात बता रहा है कि जो इन्फेक्शियस एजेंट हैं उनके ट्रांसमिट होने जो होते हैं वो फूड और वाटर के थ्रू होते हैं, जैसे में टाइफाइड। तो ऐसा उपाय लगाना चाहिए कि ये इन्फेक्शियस एजेंट फूड वाटर से ट्रांसफ़र होते हैं, ये ट्रांसफ़र न हो पाए, इनसे बचाया जाए, ठीक ना। और फूड वाटर से होने वाले जो डिजीज है उसमें टाइफाइड है, अमीबियासिस एंड एस्केरिस है, ठीक ना। ये बातें बता रहा है। In case of airborne, airborne disease के लिए such as pneumonia, common cold के लिए भी डिफरेंट टाइप्स के मेजर्स करने चाहिए, उपाय करने चाहिए जिससे कि बचाया जा सके। तो यह पूरे कंसेप्ट का यही है कि अपने को भी स्वच्छ रखें, अपने सराउंडिंग को भी स्वच्छ रखें, जिससे इन्फेक्शियस डिजीजेज से आप बच जाएं। जो भी ईट करें वो क्लीन ईट करें, जो भी ड्रिंक करें वो क्लीन हो, और अपने साथ-साथ दूसरे को भी बचाएं इन इन्फेक्शियस एजेंट से, डिजीज से। ओके, तो यहीं पर मैं वीडियो लेक्चर को एंड कर रहा हूँ। अगले वीडियो में मैं आगे कंसेप्ट दूंगा। Okay, thank you.